प्रिय दोस्तों नमस्कार आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे की पी कब सैलेंट होता है यदि पी के बाद M या N इन में से कोई भी आए वहाँ पर भी सैलेंट होगा यदि पी के बाद M या N इन में से कोई भी आए वहाँ पर पी सैलेंट होगा उधारन के लिए देखिए पी कब सैलेंट होता है यदि पी के बाद यदि N या S इन में से कोई भी हो वहाँ पर P silent होगा जैसे कि P के बाद यहाँ पर S है तो यहाँ पर P को नहीं पढ़ा जाएगा क्यों P silent है तो हम इसे पढ़ेंगे साम यहाँ पर L भी silent है तो L के silent होने के नियम हमने आपको बथा दिये थी तो इसको पढ़ेंगे साम का अर्थ है गी इस वीडियो में इतना ही थेंक यू, have a nice day